Integration बाय पार्ट्स के अंदर हम लोग सीखेंगे, अगर दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में लिखे हुए हैं तो उनका इंटीग्रेशन कैसे किया जाता है। दो फंक्शन एफ एक्स और एफ डैश एक्स अगर होता है, एक एफ एक्स और एफ डैश एक्स, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से हम लोग उसका इंटीग्रेशन कर सकते थे। बट अभी मैं ऐसा बोल रहा हूँ एफ एक्स और एफ डैश एक्स नहीं, दो अलग अलग डिफरेंट फंक्शन दिए हुए हैं, जैसा कि हम लोगों ने डिफरेंशिएशन के अंदर पढ़ा था you into we का डिफरेंशिएशन। तो वहाँ हम लोग क्या करते थे, यू को बाहर रखते थे, वी का डिफरेंशिएशन करते थे, प्लस we को एक बार बाहर रख के यू को डिफरेंशिएशन करते थे। दैट मीन छोड़ो पकड़ो मेथड हम लोग वहाँ पे यूज़ कर लेते थे डिफरेंशिएशन के अंदर। तो इंटीग्रेशन में बिल्कुल डिफरेंशिएशन की तरह नहीं है, इसमें अगर दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में है इस तरीके से u into v d x, ऐसा तुम लोगों ने हो सकता है बेसिक इंटीग्रेशन पढ़ा हो तो देखा भी हो। तो u into we के अंदर u को अगर मैंने फर्स्ट मान लिया तो इसका जो फॉर्मूला रहता है u into we का, हम लोगों को इंटीग्रेशन जो करना है वो किस तरीके से रहता है, u बाहर रहता है और v का इंटीग्रेशन माइनस, फिर एक बड़े इंटीग्रेशन के अंदर हम लोग डिफरेंशिएशन लिखते हैं, multiplication of differentiation of u and integration of v, integration of v d x. और ये वाला जो डी एक्स है ये हम किसके लिए लिख रहे हैं, जो बड़ा वाला ब्रैकेट है, बड़ा वाला जो इंटीग्रेशन है उसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या लगा रहे हैं, अब डी एक्स लगा रहे हैं। ओके, इस फॉर्मूले को अगर हम लोग फर्स्ट और सेकंड से देखें तो ज़्यादा ये सही रहेगा, first into second d x. तो देखो फर्स्ट और सेकंड यहाँ पे हम लोग क्यों देख रहे हैं, तो देखो सबसे पहले u है फर्स्ट और सेकंड क्या है v, तो फर्स्ट को बाहर रखा, सेकंड का फिर क्या किया इंटीग्रेशन माइनस इंटीग्रेशन के अंदर हम लोगों ने d by d x of क्या किया, फर्स्ट डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट, फिर इंटीग्रेशन किसके अंदर किया, सेकंड डी एक्स का। और ये वाला जो डी एक्स है ये हम लोगों ने डी एक्स किसके लिए यूज किया, जो बड़ा वाला यहाँ पे ब्रैकेट है। अब बात ये आती है कि अगर दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में लिखे हुए हैं तो फर्स्ट किसको माने, सेकंड किसको माने, क्योंकि यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम फर्स्ट और सेकंड डिफरेंशिएशन की तरह किसी को भी मान लेते हैं तो फॉर्मूला हमारा चेंज हो जाएगा। तो फर्स्ट फंक्शन किसको मानना है और सेकंड फंक्शन किसको मानना है, इसके लिए हम लोग एक रूल यूज करते हैं जिसको बोलते हैं आईलेट रूल। क्या बोलते हैं, ILATE, I L A T E. अब ये आईलेट रूल के अंदर यहाँ पे जो आई है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आई तो देखो रिप्रेजेंट करता है inverse trigonometry function, inverse trigonometry function. इसी तरीके से यहाँ पे जो एल है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, लोगरिथम फंक्शन, लोगरिथम फंक्शन। और यहाँ पे जो ये ए है वो रिप्रेजेंट करता है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, एल्जेब्रिक फंक्शन, जैसे कि एक्स, एक्स स्क्वायर, इस तरह के फंक्शन जो है वो कौन रिप्रेजेंट करता है, ए। और T for trigonometry function, trigonometry function. इसी तरीके से ई जो है वो रिप्रेजेंट करता है exponential function, exponential function. But देखो हम लोग जेई के लिए पढ़ रहे हैं ये लेक्चर, तो यहाँ पे ये आइलेट रूल इतना मायने नहीं रखता जितना बोर्ड में ये मायने रखता है, क्योंकि वहाँ पे सिंपली दो फंक्शन हम लोगों को गिवन होते हैं, एक होता है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री टाइप का और एक दूसरा हो जाएगा ट्रिग्नोमेट्री, या फिर एक एल्जेब्रिक हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा एक्सपोनेंशियल। फिर भी हम लोग ये आइलेट रूल समझ लेते हैं। आइलेट रूल का जो ऑर्डर है वो इस तरीके से रहता है, इस तरीके से रहता है। मतलब सपोज करो हम लोगों के पास इंटीग्रेशन के अंदर दो फंक्शन है, एक्स इंटू साइन एक्स, ये हम लोगों का इसका इंटीग्रेशन करना है। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट किसको अज्यूम करूँ और सेकंड किसको अज्यूम करूँ, मीन्स you किसको माने हम, वी किसको माने, तो वो डिसाइड करेगा आइलेट रूल। एक्स जो है वो क्या है, एल्जेब्रिक फंक्शन है, और साइन एक्स जो है वो क्या है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है। तो ए और टी में कौन पहले यहाँ पे आ रहा है, तो ए पहले आ रहा है, टी बाद में आ रहा है। तो टी को हम क्या मानेंगे, सेकंड, मतलब हम ऐसे लिखेंगे x into sine x integration के लिए फर्स्ट हम एक्स को मानेंगे और सेकंड हम मानेंगे साइन एक्स को। तो एक बार यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करके देखते हैं, इस एग्जाम्पल को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो फर्स्ट को बाहर रखना है, मतलब एक्स बाहर रहेगा, सेकंड का इंटीग्रेशन मतलब साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस, अब क्या करो, एक बड़े इंटीग्रेशन के अंदर d by d x of x, d by d x of x जो वन हो जाएगा, और इंटीग्रेशन किसका, साइन एक्स डी एक्स का, और ये पूरा जितना भी आएगा उसका भी हम लोगों को क्या करना रहेगा, integration. That is the formula for doing integration by part या फिर integration of multiplication of two function. तो ये कितना हो जाएगा, x into minus cos x, क्योंकि साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, माइनस यहाँ पे वैसे के वैसे रहेगा, और इंटीग्रेशन के अंदर ये तो हो जाएगा एक्स का वन और साइन एक्स का अंदर से कितना आएगा, minus cos x d x. तो ये हम लोगों का हो जाएगा माइनस एक्स कॉस एक्स, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो अंदर कॉस एक्स डी एक्स, तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, प्लस साइन एक्स। तो ये हम लोगों का आंसर आया, किसका इंटीग्रेशन हम लोगों ने ये कर दिया है, ये इंटीग्रेशन हम लोगों ने कर दिया एक्स इंटू साइन एक्स का। अब इसको तुम वेरीफाई कर सकते हो इजीली कि क्या यही इसका इंटीग्रेशन है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करके देख लो। इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा, एक्स साइन एक्स आ जाएगा। अब जो मैं इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ वो सुनना ध्यान से। आइलेट रूल ठीक है, जैसे मान लो एक फंक्शन है एल्जेब्रिक एक्स और एक लिखा हुआ ई की पावर एक्स, तो ई की पावर एक्स को हम क्या मानेंगे, सेकंड, और एक्स को क्या मानेंगे हम, फर्स्ट, क्योंकि आइलेट में जो ऑर्डर में जो पहले आ रहा है उसको फर्स्ट मानेंगे और इसी ऑर्डर में जो बाद में आ रहा है उसको हम क्या मानेंगे, सेकंड।
पर अगर ध्यान से देखो ना तो ये ऑर्डर इस तरीके से बनाया हुआ है कि जैसे जैसे हम इस सीक्वेंस में आगे की तरफ बढ़ रहे हैं यहाँ पे इस तरीके से, तो वो फंक्शन हम लोगों को मिल रहे हैं आगे की तरफ जिसका इंटीग्रेशन इजी है या जिसका इंटीग्रेशन हम लोग डायरेक्टली जानते हैं। तो देखो एक्सपोनेंशियल फंक्शन बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है, उसका डायरेक्टली इंटीग्रेशन हो जाता है। ट्रिग्नोमेट्री सभी फंक्शन का इंटीग्रेशन हो सकता है। फिर हम लोग एल्जेब्रिक फंक्शन का कर सकते हैं। फिर ये लास्ट में आई और एल है, कहीं कहीं किसी किसी टेक्स्ट बुक में ये आई और एल को इंटरचेंज भी कर देते हैं, है ना। जैसे मैंने आईलेट पढ़ाया तुम्हें, तो वहाँ पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, एल आई ए टी ई। तो ये I for inverse trigonometry, L for logarithm function. अगर कभी कभी हम लोगों को सिंगल लॉगरिथम फंक्शन और सिंगल इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन दिया हुआ होता है, तब हम लोग वन को सेकंड फंक्शन मान के उसका इंटीग्रेशन करते हैं, है ना। जैसा कि अभी हम लोग एग्जाम्पल के अंदर देखेंगे, यहाँ पे हम लोगों के पास दो इंटीग्रेशन अवेलेबल है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग नोट करके लिख सकते हैं, ये बात नोट करके लिख लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। हम लोग जब पेपर में लिखेंगे नोट तो सही रहेगा वो नोट। वो क्या है, for integration of integration of ITF function, ITF और लॉगरिथम फंक्शन, लॉगरिथम फंक्शन। अगर हम लोगों के पास फंक्शन जो है इंटीग्रेशन इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन हो या फिर लॉगरिथम फंक्शन हो, तो हम लोग उसमें क्या करते हैं, फॉर इंटीग्रेशन आईटीएफ और लॉगरिथम फंक्शन सेकंड फंक्शन जो है वो वहाँ वन को हम मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, सेकंड जो होता है हम लोगों को वो उसको हम क्या मान लेते हैं, वन। अब जैसे यहाँ पे जो हम लोगों ने लिखा नोट के अंदर वो हम देख लेते हैं। जैसे कि हम लोगों को लॉग एक्स का इंटीग्रेशन करना है ना, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन हम लोगों ने करा था, कितना होता है वन अपॉन एक्स। अगर कोई बोलता है वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन कर दो तो हम आंसर क्या बोलते थे, लॉग एक्स। बट जब लॉग एक्स का ही इंटीग्रेशन करना है तो उसका सिर्फ एकमात्र ये मेथड है जो अभी हम लोग देख रहे हैं। ये लॉग एक्स तो यहीं पे ही है लॉगरिथम फंक्शन। अब क्या करो, इंटू वन कर लो डी एक्स। सेकेंड वाला फंक्शन वो होना चाहिए जिसका इजीली इंटीग्रेशन हो जाए। अगर सेकंड वाला फंक्शन का इंटीग्रेशन नहीं हो पाएगा तो हम ये फॉर्मूला कैसे यूज़ कर पाएंगे, तुम खुद ऑब्जर्व कर लो जो अभी अभी हमने देखा है। यहाँ पे इंटीग्रेशन के अंदर कौन है, we. Integration के अंदर कौन है, सेकंड फंक्शन। तो जब सेकंड फंक्शन इंटीग्रेशन के अंदर है तो सेकंड फंक्शन वही होना चाहिए जिसका इंटीग्रेशन हो जाए। अब मान लो लॉग को ही मैं सेकंड मान लेता हूँ तो ये क्वेश्चन तो और डिफिकल्ट हो जाएगा ना, इसलिए हम लोग फर्स्ट किसको मानेंगे, लॉग को, और सेकंड किसको मानेंगे, वन को। हम कोई भी फंक्शन में इंटू वन तो लिख ही सकते हैं, कोई वैल्यू चेंज नहीं होगी। अब हमारा फॉर्मूला क्या है, फर्स्ट को छोड़ दो, मतलब लॉग एक्स को वैसा का वैसा ही रखो, और इंटीग्रेशन किसका, सेकंड का, जो, जो कितना है, वन है। मैंने एक्स लिख दिया गलती से, आंसर ही। पहले हम लोग सिर्फ फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे कितना लिखने में आएगा, वन D x okay और माइनस अब क्या करना है? इंटीग्रेशन के अंदर d by d x of first function मतलब d by d x of log x okay फिर इंटीग्रेशन के अंदर क्या वन डी एक्स अब देखो वन किसका डिफ्रेंशिएशन होता है? एक्स का। तो इसलिए वन का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा? एक्स तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा? X log x minus d by d x of log x तो यहाँ से मिलेगा हम लोगों को वन अपॉन एक्स और वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स और ये पूरा का पूरा क्या है? इंटीग्रेशन के अंदर। तो एक्स से एक्स कटेगा वन आएगा तो हम लिख सकते हैं एक्स लॉग एक्स और वन का इंटीग्रेशन अगेन क्या हो जाएगा? एक्स अगर हम यहाँ से एक्स कॉमन लें तो हम लोगों का आंसर कितना हो जाएगा? लॉग एक्स माइनस वन इस आंसर को थोड़ा और चेंज करके आगे बढ़ा के लिख सकते हैं, जैसे कि ये एक्स तो यहाँ पे है ही सही। अब आगे क्या लिखा जा सकता है? Log x minus log e base e क्योंकि हमें पता है, देखो यहाँ पे बेस ई नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि जब भी हम लोग लॉग बिना बेस के लिख रहे हैं तो MATHS में हम कंसिडर करते हैं कि बेस क्या रहा होगा ई तो ये क्या हो जाएगा? X log x upon e ये हम लोग इंटीग्रेशन लिख सकते हैं किसका? लॉग एक्स का। तो लॉग एक्स का इंटीग्रेशन जो याद रखने वाला है वो क्या है? X into log x minus one x into log x minus one है इंटीग्रेशन किसका? लॉग एक्स का। अब देखो साइन इनवर्स एक्स का हम लोगों को इंटीग्रेशन करना है। इससे पहले हम लोगों ने एक नोट देखा जिसके अंदर हम लोगों ने देखा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फ़ंक्शन और लॉगरिथम फ़ंक्शन का इंटीग्रेशन करने के लिए हम इंटू वन कर देते हैं और वन को क्या मान लेते हैं? सेकंड फ़ंक्शन तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? Sine inverse x into one d x अब वन को हम सेकंड मान लेंगे और फ़र्स्ट किसको मान लेंगे? साइन इनवर्स को। वन को क्या मान लेंगे? सेकंड फ़ंक्शन तो अब फॉर्मूला लगा दो। फ़र्स्ट को ऐसा कैसे बाहर रखा। फिर integration one d x minus integration के अंदर हम लोग क्या कर देंगे? D by d x of sine inverse x और फिर हम लोग लिख सकते हैं अंदर की तरफ़ सेकंड फ़ंक्शन सेकंड फ़ंक्शन को किसमें लिखेंगे हम लोग? इंटीग्रेशन के अंदर लिखेंगे। तो integration of one d x और ये वाला जो डी एक्स है, ये बड़े वाले इंटीग्रेशन के लिए, इसके लिए इसको यहाँ पे क्या कर देते हैं? ब्रैकेट में क्लोज कर देते हैं। तो ये कितना हो जाएगा? यहाँ से आंसर कितना आएगा? एक्स तो ये हो जाएगा हमारा x into sine inverse x minus d by d x of sine inverse x तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? One upon under root one minus x square और ये पूरा का पूरा किसमें? अंडर रूट में। और ये इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन का साइन थोड़ा सा चेंज हो गया है और वन का कितना हो जाएगा ऊपर? एक्स डी एक्स ठीक है? तो देखो, अब इसमें हम लोग थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं, ऊपर टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, जैसे कि ये क्या हो जाएगा? X sine inverse x minus one upon two integration के अंदर क्या? टू एक्स डिवाइड बाय और अगर हम लोग यहाँ पे भी प्लस करके इधर माइनस भेज देंगे तो और भी अच्छा रहेगा। वन माइनस एक्स स्क्वायर और ये किसमें है? ब्रैकेट में डी एक्स अब देखो, यहाँ पे हम टी मान सकते हैं और टी बिना माने मन में भी हम सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि मान लो वन माइनस एक्स स्क्वायर को तुमने टी मान लिया है ना, वन माइनस एक्स स्क्वायर को क्या मान लिया टी, तो बताओ ये कितना होगा इसका differentiation, minus two x d x is equal to d t, ये हो गया। अब यहाँ पे हम लोग कैसे कर सकते हैं इसका x into sine inverse x plus one upon two, अभी minus two x d x को क्या लिख दिया हम लोगों ने डी टी, और नीचे one upon under root T हो जाएगा। तो one upon under root T का क्या होता है टू अंडर रूट टी, तो ये इंटीग्रेशन हो जाएगा two one minus x square plus c. अब ये टू से टू कट कर दो तो ये क्या हो गया x into sine inverse x plus under root one minus x square plus c, that is the answer of integration of sine inverse x. तो जब भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन दिखे या फिर लॉगरिथम टाइप का फंक्शन दिखे तो इंटू वन कर देना है और वन को क्या मानना है, सेकंड फंक्शन मानना है। अब देखो यहाँ पे दो फंक्शन है, ये लॉगरिथम फंक्शन है और ये क्या है, इसको एल्जेब्रिक में माना जा सकता है। तो लॉगरिथम को ऑब्वियसली हम लोग फर्स्ट मानेंगे और वन अपॉन एक्स स्क्वायर को सेकंड मानेंगे, क्योंकि वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हमें पता है माइनस वन अपॉन एक्स होता है। तो इस आई को थोड़ा सा सही ऑर्डर में लिख देते हैं। तो ये क्या लिखा जा सकता है, log x square plus a square into one upon x square d x, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या कर दो, इसको पूरे को तो मान लो फर्स्ट और सेकंड वाले को क्या मान लो, मतलब वन अपॉन एक्स स्क्वायर को क्या मान लो सेकंड। तो फर्स्ट को वैसा का वैसा ही छोड़ देना है, मतलब log x square plus a square, okay. और सेकंड का इंटीग्रेशन मतलब one upon x square d x minus integration के अंदर d by d x of first जो कि है log x square plus a square, log x square plus a square, और इंटीग्रेशन के अंदर क्या हो जाएगा one upon x square d x, okay. और ये डी एक्स है बड़े जो इंटीग्रेशन के अंदर लिखा हुआ है उसके लिए। तो देखो ये तो वैसा का वैसा ही रहेगा, log x square plus a square और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का करेंगे इंटीग्रेशन तो वो कितना आएगा माइनस वन अपॉन एक्स, ठीक है। माइनस अब डिफ्रेंशिएशन करना है log x square plus a square का, तो वो कितना हो जाएगा अंडर रूट मतलब सॉरी डिवाइड में x square plus a square और x square plus a square का कितना हो जाएगा टू एक्स, ये डिफ्रेंशिएशन हो गया। और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा माइनस वन अपॉन एक्स और ये पूरे का क्या डी एक्स, ओके। तो यहाँ पे ये एक्स से ये एक्स टर्म जो है वो कैंसिल हो जाएगी, तो ये आंसर हो जाएगा हमारा minus one upon x log x square plus a square, okay. Minus, अब देखो ये माइनस अंदर से आएगा और ये माइनस बाहर है, तो ये तो हो गया प्लस, और यहाँ पे क्या बचेगा हम लोगों के पास टू, टू को बाहर ले लो, तो ये हो गया one upon x square plus a square, जो टेन इनवर्स वाला फॉर्मूला होता है। तो हम लोग इस नेक्स्ट स्टेप में इसका आंसर लिख सकते हैं इस क्वेश्चन का, minus one upon x log x square plus a square plus two upon a tan inverse x upon a plus c. Simple सा आंसर है। बस हम लोगों को ये ध्यान रखना है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के अंदर कि हम फर्स्ट फंक्शन किसको माने और सेकंड फंक्शन किसको माने। अगर हमें ये पता लग जाता है तो हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये लिखा हुआ है sine inverse two x upon one plus x square. अगर हम इसको डायरेक्ट इंटीग्रेशन कर देंगे तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। वो क्या कि ये बहुत ही बड़ा फंक्शन है और इसका डिफरेंशिएशन करेंगे ना फर्स्ट फंक्शन मानने के बाद तो वो बड़ा हो जाएगा। तो हम इसको क्या लिख देते हैं, इंटीग्रेशन साइन इनवर्स, हम इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन साइन इनवर्स। अब देखो अगर आईटीएफ का थोड़ा बहुत फॉर्मूला पता है तो फिर हम इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये होता है actually two tan inverse x. ये क्या होता है, टू टेन इनवर्स एक्स। तो हम लोगों को यहाँ पे साइन इनवर्स जो ये दिया हुआ है उसका नहीं, सिर्फ इंटीग्रेशन किसका करना है, two into tan inverse x का। तो है ये भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तो इसमें भी हम वन को क्या मानेंगे, सेकंड फंक्शन मानेंगे। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन के बाहर two tan inverse x into one d x. ये फर्स्ट हो गया है और ये हो गया हम लोगों का सेकंड। तो अब यहाँ पे क्या करें, two, okay, tan inverse x first है और सेकंड क्या है, वन है। अब फर्स्ट को छोड़ दो टेन इनवर्स एक्स को, और इंटीग्रेशन किसका, वन डी एक्स का, minus d by d x of tan inverse x. तो वो कितना हो जाएगा, one upon one plus x square. और वन का अगर हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे तो वो कितना आएगा, एक्स डी एक्स आएगा, और ये डी एक्स किसके लिए, बाहर वाले इंटीग्रेशन के अंदर। तो ये फॉर्मूला याद हो जाएगा इतनी प्रैक्टिस करेंगे तो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये टू ऐसा का ऐसे ही बाहर रहेगा, अंदर की तरफ क्या हो जाएगा, x into tan inverse x minus integration के अंदर ये हम लोगों ने यहाँ पे एक्स लिख दिया, जबकि यहाँ पे क्या था, वन था ना, वन, एक्स तो इंटीग्रेशन करने के बाद आएगा, तो यहाँ पे वन लिख देते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों के पास टर्म क्या बचेगी, x upon one plus x square. ये क्या हो जाएगा, x upon one plus x square d x. अब ये जो बाहर वाला टू एक्स को अंदर ले जाओ तो ये क्या हो जाएगा, two x tan inverse x minus two x upon one plus x square d x. ये तो है एफ एक्स और ऊपर क्या है, एफ डैश एक्स। तो ये क्या हो जाएगा, log mod f of x. तो ये क्या हो जाएगा, two x into tan inverse x minus log mod one plus x square. यहाँ पे मॉड नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा, क्यों, क्योंकि log one plus x square है तो ये तो हमेशा पॉजिटिव होगा ना, इसलिए। अब देखो मैं एक क्वेश्चन तुम्हें शो कर रहा हूँ जो तुम लोगों को ट्राई करना है नेक्स्ट सेशन देखने से पहले। ये मैं तुम लोगों को हिंट दे सकता हूँ इस क्वेश्चन को बता के कि ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट से होगा। देखने में नहीं लग रहा है इंटीग्रेशन बाय पार्ट से होगा, बट इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट से ही सॉल्व होगा। ओके, ट्राई करना है इस क्वेश्चन को।